नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका technical astra पे। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। दोस्तों पहली डिफेंस अपडेट भारतीय वायुसेना से आ रही है। दरअसल भारतीय वायुसेना अपने ProjectCheetah को जल्द शुरू करने वाली है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस प्रोजेक्ट के तहत भारत के Heron ड्रोन को अपग्रेड किया जाएगा। इसमें इजराइल की तकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा। इस ड्रोन को अपग्रेड किए जाने के बाद ये ड्रोन हवा में ही टारगेट को लॉक कर लेगा। दोस्तों जहां तक इस ड्रोन को इजराइल के द्वारा अपग्रेड किए जाने की योजना है, ऐसे में भारतीय वायुसेना ने एक जबरदस्त फैसला लिया है। फैसला ये लिया गया है कि इन ड्रोन्स को अब इजरायली तकनीक से अपग्रेड नहीं किया जाएगा, बल्कि भारत की जो स्वदेशी डिफेंस कंपनियां हैं वो इन्हें अपग्रेड करेगी और इन ड्रोन्स को हाईटेक बनाएगी ताकि ये दुश्मन के खिलाफ हमला करने में कारगर साबित हों। इसके अलावा इन ड्रोन्स में बेहतर संचार सिस्टम यानी कि कम्युनिकेशन सिस्टम और मिसाइलें लगी होंगी ताकि ये Heron ड्रोन लंबी दूरी से यानी कि लॉन्ग रेंज से दुश्मनों को टारगेट कर सकेंगे। दरअसल भारतीय वायुसेना इस प्रोजेक्ट में मुख्य भूमिका निभा रही है, जिसके तहत ये जो Heron ड्रोन है जिनका इस्तेमाल भारतीय नौसेना, वायुसेना और भारतीय सेना कर रही है, इन सभी Heron ड्रोन में स्ट्राइक क्षमता जोड़ी जाएगी। हालांकि फिलहाल ये जो इसराइल का बना ये Heron ड्रोन जो कि मानव रहित ड्रोन है, ये एक मध्यम ऊंचाई तक उड़ सकता है। साथ ही इस ड्रोन में thermographic camera, airborne ground surveillance, visible light और रडार सिस्टम लगा है। हालांकि तीनों आर्म फोर्सेस में जो मौजूदा Heron ड्रोन्स हैं उनमें जो मेन अपग्रेड किए जाएंगे वो ये है कि इन ड्रोन्स में लेजर गाइडेड बम, हवा से जमीन और हवा से लॉन्च होने वाली एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों को लगाया जाएगा। और जल्द ही इस प्रोजेक्ट को अंतिम फैसला दिया जाना है और ये प्रक्रिया फाइनल स्टेज पर पहुंच चुकी है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ जो कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को लेकर आ रही है। दरअसल HAL ने तेजस मार्क टू के लिए अपना in house approved production timeline को रिलीज कर दिया है, जो कि इस बात को दर्शाता है कि तेजस मार्क टू का उत्पादन दो हज़ार छब्बीस से शुरू हो जाएगा और दो हज़ार अट्ठाईस से पहले भारतीय वायुसेना को तेजस मार्क टू की डिलीवरी होने लगेगी। वहीं HAL का कहना है कि वो अपनी उत्पादन क्षमता को पच्चीस से तीस एयरक्राफ्ट हर साल कर लेगा और एक सौ बीस Tejas mark two fighter jets को दो हज़ार इकतीस तक भारतीय वायुसेना को दे दिया जाएगा। लेकिन दो हज़ार इकतीस के बाद होगा क्या, इसके लिए भी HAL ने प्लान बनाया। दरअसल दो हज़ार इकतीस कोई डेडलाइन नहीं है जिसमें कि एक सौ बीस तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट बनकर तैयार तो हो जाएंगे और डिलीवर भी कर दिए जाएंगे। उसके बाद जो यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर है, खास करके जो रिजर्व पैनल्स होंगे तेजस मार्क टू के और एयर फ्रेम कंपोनेंट्स होंगे जो कि स्टोरेज में होंगे, उनका इस्तेमाल भारतीय वायुसेना के जो इन सर्विस तेजस मार्क टू है उनमें अगर किसी प्रकार का कोई डैमेज आता है तो उसकी भरपाई के लिए किया जाएगा। वहीं भारतीय वायुसेना हाल ही में कह चुकी है कि तेजस मार्क टू एक प्रमुख भूमिका निभाएगा भारतीय वायुसेना की ताकत में और भारतीय वायुसेना तेजस मार्क टू के दो सौ दस अतिरिक्त फाइटर्स का ऑर्डर भी देगी आने वाले समय में। बढ़ते अगले डिफेंस अपडेट की तरफ जो कि कैट्स वॉरियर को लेकर आ रही है। दरअसल दोस्तों ये कहा जा रहा है कि कैट्स वॉरियर के पहले प्री प्रोडक्शन का फैब्रिकेशन दो हज़ार तेईस से शुरू हो जाएगा और HAL और new space research and technology पहला fabricated CATS Warrior loyal wingman को दो हज़ार तेईस के अंत में लॉन्च करेगी। उसके बाद इसके शुरुआती टैक्सी ट्रायल्स होंगे और इसकी पहली फ्लाइट दो हज़ार चौबीस के मध्य होगी।
यानी कि CATS वॉरियर पर भी तेजी से काम चल रहा है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ जो कि भारत और मिस्र को लेकर आ रही है। दरअसल दोस्तों इजिप्टियन एयरफोर्स के लिए 110 तेजस लिफ्ट वेरिएंट की पोटेंशियल डील को देखते हुए, जिसमें कि इनका स्थानीय स्तर यानी कि लोकल प्रोडक्शन भी किया जाना है, ऐसे में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इजिप्ट पहुंचे हैं। कहा यह जा रहा है कि यहां पर वो इजिप्ट के डिफेंस मिनिस्टर के साथ बातचीत करेंगे और दोनों ही देश डिफेंस और सिक्योरिटी कोऑपरेशन में एग्रीमेंट पर भी साइन करेंगे। दरअसल मैं आपको बता दूं कि इजिप्ट को करीबन 100 लीडिंग फाइटर ट्रेनर्स की जरूरत है और इजिप्टियन एयरफोर्स 2023 तक अपने एयरक्राफ्ट को चुन सकती है। हालांकि यहाँ पर इजिप्टियन एयरफोर्स का जो मुख्य ध्यान है वो ये है कि जो भी फाइटर जेट वो चुनेगी उनका स्थानीय स्तर पर प्रोडक्शन किया जाना चाहिए, वो भी तकनीकी हस्तांतरण के साथ। अब आपको मैं बताना चाहूंगा कि यहाँ पर अब साउथ कोरिया ने फिर अपने एफ ए फिफ्टी को पेश किया है, तो दूसरी तरफ चाइना ने अपने जे एल टेन यानी कि एल फिफ्टीन फाल्कॉन की पेशकश की है। इसके अलावा लियोनार्डो ने इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत अपने एम थ्री फोर सिक्स की पेशकश की है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ जो कि DRDO से आ रही है। दरअसल DRDO की combat vehicle research and development establishment ने एक नया dual voltage auxiliary power unit को तैयार करना शुरू कर दिया है अपने आर्म्ड व्हीकल्स के लिए। कहा जा रहा है कि इसे स्वदेशी light tanks, future infantry fighting vehicles और फ्यूचर मेन बैटल टैंक्स में लगाया जाएगा। और ये जो एक्सिलरी पावर यूनिट है वो आर्म व्हीकल्स के फायर कंट्रोल सिस्टम में एक अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ पावर का काम करेगी, जिससे कि ये जो आर्म्ड व्हीकल्स होंगे उन्हें अतिरिक्त और जरूरी ऊर्जा मिल पाएगी, वो भी तब जब वो सर्विलांस मोड में काम कर रहे होंगे। ऐसे में इन आर्म व्हीकल्स के मेन इंजन की जो लाइफ है उस पर कोई जोर नहीं पड़ेगा और वो लंबे समय तक काम करेंगे। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। दरअसल भारतीय स्टार्टअप फर्म पैनिनियन एरोस्पेस ने 4.5 किलो न्यूटन टर्बोजेट इंजन का कॉन्सेप्चुअल वैलिडेशन पूरा कर लिया है और अब उन्होंने इस इंजन का प्रोटोटाइप बनाना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि DRDO के जो पूर्व साइंटिस्ट रह चुके हैं वो ऐसे ही प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं जिसके तहत ये पूरी एरो इंजन फैमिली जो कि 3 किलो न्यूटन के हैं उन्हें 12 किलो न्यूटन तक बढ़ाने का काम कर रही है और इनका इस्तेमाल क्रूज मिसाइल और बड़े अनमैन्ड एरियल व्हीकल को पावर देने के लिए किया जाएगा और ये भारत की निर्भरता को विदेशी कंपनियों पर कम करेगा। दोस्तों बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। दरअसल विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र Siachen Glacier में 19,061 फीट की ऊंचाई पर सैटेलाइट आधारित इंटरनेट सेवा शुरू हो गई है। पूर्वी लद्दाख के दुर्गम हालात में यह उपलब्धि भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड ने क्षेत्र में सेना की संचार व्यवस्था की जिम्मेदारी संभालने वाली सेना की सियाचिन सिग्नल यूनिट के सहयोग से हासिल की है। सियाचिन में सैटेलाइट आधारित इंटरनेट सेवा शुरू होने से सेना की 14 कोर पूर्वी लद्दाख में चीन व पश्चिम में लद्दाख में पाकिस्तान से लगती देश की सीमा पर सुरक्षा व्यवस्था को और बेहतर बनाने में सहयोग मिलेगा। इससे पहले सेना भारतीय वायुसेना के संचार सैटेलाइट जी सेट सेवन ए के साथ ISRO के सैटेलाइट पर आश्रित थी। अब देश की सीमाओं की सुरक्षा के लिए भारतीय सेना जमीन के साथ आसमान से भी दुश्मन पर नजर रख सकेगी। आपको बता दें कि Siachen Glacier में इंटरनेट उपलब्ध करवाने वाली केंद्र सरकार की भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड इस समय देश के ऐसे दुर्गम इलाकों में सैटेलाइट आधारित इंटरनेट सेवा उपलब्ध करवा रही है। यहाँ पर फाइबर से इंटरनेट सेवा देना संभव नहीं है। भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत लद्दाख में देश की सीमाओं से सटे गए इलाकों में सैटेलाइट से इंटरनेट सेवा उपलब्ध करवाई जा रही है। इससे सीमा से सटे इलाकों में रहने वाले लोगों के साथ सेना को भी फायदा हो रहा है। हाल ही में चीन ने पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर मोबाइल के तीन टावर भी खड़े कर दिए। ऐसे में रक्षा चुनौतियों का सामना करने के लिए पूर्वी लद्दाख में 18,000 फीट से ऊपर के इलाकों में शून्य से 20 डिग्री से लेकर शून्य से 25 डिग्री के नीचे के तापमान में भारतीय सेना को तेज इंटरनेट सेवा उपलब्ध कराई जा रही है। तो दोस्तों ये थे अब तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट्स। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब है, आपको कोई सवाल है, कमेंट सेक्शन में लेकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नई वीडियो के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।